जाके डाउनलोड करो Avast Secure Line VPN Avast Secure Line VPN में आपको 50 से जादा कंट्री के लोकेशन्स मिल जाते हैं इसका 1 month subscription आपको 60 रुपीज में मिल जाता है और half year का subscription आपको इसमें 290 रुपीज का दिया जाता है और yearly subscription आपको इसमें 429 रुपीज का मिलता है साथ में आपको इसमें 7 days free trial भी मिल जाता है मतलब आप 7 दिन इसे मुफ्ट में इस्तिमाल कर सकते हो Avast Secure Line VPN में आपकी privacy का काफी ध्यान रखा गया है ये आपको hackers look से महफूज रखता है और काफी अच्छा brand है Avast नाम आपने तो पहले ही सुना होगा इनका user interface और इस application को इस्तिमाल करना काफी असान है और अगर आपके घर में Android TV है तो आप अपने TV को pair करके TV में इस Avast VPN को चला सकते हो ये VPN अपने आप automatic connect हो जाता है जैसे ही आप Avast Secure Line VPN को उपन करते हो जैसे Android, Windows, iOS, Mac और Chrome browser आपको अगर लगता है कि हाँ Avast VPN काफी feature प्रोवाइड करता है तो comment box में बताईए हम उसे hard देने का काम करेंगे और सब hashtag बना दो जाए Avast Secure Line VPN तो जाके download करो Avast Secure Line VPN link in the description box तो येर, Dragon Ball Super की नई कहानी कौन से दिशा में जाने वाली है इसका किसी को भी रती भर का भी अंदाजा नहीं है लेकिन एक लाइन ने ही पूरे fandom को गौर करने पे लगा दिया और वो लाइन ये है strongest warrior in universe 7 में आने वाला है ये आर्क में सिर्फ यही सबसे बड़ा suspense नहीं है बात यहाँ ये भी है कि क्यूं राजा एलेक ने ग्रेनोला से 7-3 को अधमरी हालत में अपने पास मंगवाया सवाल ये भी है कि उसको ठीक करने के बाद वो 7-3 का क्या करेंगे क्यूंकि हमें पता है 7-3 का raw power level गोहान और पिकलो के बराबर है वो बात अलग है अगर वो किसी की गरदन को हाथ में दबोज ले वो उसकी तरह बन जाता है सवाल ये भी है कि आखिर एलेक का मकसद क्या है और जो बार-बार वो ये कह रहा है कि उसे युनिवर्स 7 पर राज करना है तो क्या इतनी असानी से बेरस वीस God of Creation उसको राज करने देंगे सवाल ये भी है कि क्या एलेक को पता नहीं कि अगर युनिवर्स 7 पर उससे राज करना है तो उसके लिए उसको कितने रास्ते पार करके जाने होगे पहले उसे सेयन से लड़ना होगा फिर God of Destruction फिर Angels Angels का मैंने नाम इसलिए लिया क्योंकि वीस ने मोरो के आर्क में ही ये साफ कर दिया था कि अगर God of Destruction उसे ओर्डर देते हैं तब ही वो रियक्ट करते हैं अपनी मर्जी से वो किसी चीज में हाथ नहीं डालते हैं जब तक उनको उनका God of Destruction उन्हें इजाज़त नहीं दे देता और ये भी सबसे बड़ा सवाल है कि Granola भी इस बास से वाकिफ है कि वो अभी इस काबिल नहीं है कि Frieza के अगेंस्ट में खड़ा हो पाए जब वो खुद जानता है कि वो Frieza के सामने नहीं खड़ा हो सकता तो पूरा आर्क इस शक्सियत के नाम पर क्यों कर दिया गया है और ये भी सवाल है Granola Frieza के अगेंस्ट में जाएगा और क्या Alec Frieza को बैक डूर से अपने साथ मिलेगा या Granola के साथ Alec भी Frieza के खिलाफ में खड़ा होगा और सवाल ये भी है कि अगर Granola, Alec, Frieza और सेयन्स के खिलाफ खड़े होते हैं तो क्या Frieza सेयन्स का साथ देगा जैसे उसने Tournament of Power के दोरान दिया था क्योंकि बात उसके अकेले के जान की नहीं है उसकी जान दोनों तरफ से फसी हुई है अगर यूनिवर्स 7 पर Alec अपनी होकूमत कायम करता है तो Frieza को उसकी नीचे का गुलाम बनके रहना होगा अगर Alec के साथ Frieza नहीं जाएगा तो उसकी जान का प्यासा Granola भी आजाद गूम रहा है और स्रियंस अगर एक साथ आएंगे तो कोकू वेजीटा को ब्रॉली को भी ढूंट के निकालना पड़ेगा अब देखो ये थे सारे सवाल इस आर्क के कि कितनी खुबसूरत तरीके से इस आर्क ने अपना बेज बनाया है ना कि मोरो आर्क के तरह सरना पैर और कुछ भी होए जा रहा है अब हर किसी का तो सीधी सी बात है मैं जवाब नहीं दे सकता लेकिन जहां तक बात है सेवन थी की कि क्या वज़ा हो सकती है कि एलेक ने सेवन थी को अदमरी हालत में अपने पास मंगवाया तुम और हम ये साफ जानते हैं मोरो ने जब सेवन थी को अब्सॉप किया तब आखरी में मोरो के पास एंजल्स की पावर्स थी हो सकता है कि मोरो के मरने के बाद सेवन थी के अलग होने के बाद एलेक किसी बड़े साइंटिस के सेवन थी को हवाले करके इंजल्स की powers के traces को ढूंड निकाले और उस power को वापस से 7-3 के अंदर वो regenerate करे क्यूंकि देखो जहां तक मुझे समझाता है कि 7-3 को लाने का मकसद वही है कि वो इंजल्स की powers का trace ढूंड निकाल पाए ये उमीद में कि क्या पता मौरों के बाद भी 7-3 के अंदर वो powers रहे गई हो क्योंकि मौरों के magic का हमें पता है उसने इंजल्स की ability को permanent कर लिया था क्या पता हो सकता है कि 7-3 को गटकने के बाद 7-3 में भी कुछ magic के जरिये वो ability permanent हो गई हो Galactic Petrol वालों को शायद ये अंदाज़ा ना हो science को शायद ये अंदाज़ा ना हो किसी ने इस बात पर शायद गौर ना किया हो लेकिन 7-3 का जो founder होगा हो सकता है कि उसे ये पता हो कि शायद 1% chances हो कि 7-3 ने universe की सबसे बड़ी power को copy किया था अगर किस्मत रही तो शायद वो power का data उसके backup में मिल जाए जिससे वो उस power को जैसे दैसे restore कर सके और शायद जैसे ही 7-3 की power restore होगी वही शक strongest warrior in universe के रूप में पैदा होगा अब बात रही कि लेकिन वीस ने कहा था अल्ट्रा इंस्टिंग और angels की power को हजम करना हर किसी की बात नहीं ये भी हो सकता है कि 7-3 का जो creator होगा वो उसे इस तरीके से update करते कि 7-3 का जिस्म angels की power तक को hold करने की शमता रखता हो और देखो मैं ये theory इसलिए दे रहा हूँ कि क्यों हो सकता है कि वो 7-3 के अंदर angels की power को restore करेंगे इसका एक और सबसे बड़ा hint ये है वीस का ये कहना कि उसके और मेरस के power level में जमीन आसमान का फरक है तो इससे मेरा शक इस तरफ जाता है कि शायद हाँ वो जो warrior होगा अगर उसमें angels के power होगी तो वीस के नीचे होगी फिर वीस का ये कहना कि सबसे उपर का किसी को दरजा दिया गया है हम angels में तो वो है grand priest तुम समझ सकते हों मैं कहना क्या चाता हूँ शायद वो writer ने हमें remind करने के लिए तभी वीस से बुलवाया हूँ कि उसके और मेरस के power level में जमीन आसमान का फरक है क्योंकि new warrior अगर angels की power के जरिये बनता है तो गोकु और Vegeta के जहन में ये बात रहे कि इस चक से लड़ने का मतलब ये है कि मीरस से लड़ना और वो भी जो warrior होगा अगर वो angels की power से पैदा होता है तो वो भी मीरस की power level के 100% पर होगा तो गोकु के लिए या किसी और गिलिए सबसे बड़ा task किये होगा कि वो अपने को कम से कम मीरस के power level तक और उसके उपर जा सके अब तुम कहोगे लेकिन गोकु ने तो मोरो को सरपास कर दिया था जबकि उसके पास मीरस की powers थी तो ये बात को ध्यान रखो मोरो ने ढंग से मीरस की power को इस्तमाल नहीं कर पाया और वीस ने ये भी कहा था तुम अल्टरा इंस्टिंग का अभी 1% भी नहीं जानते और इंजल्स की power level में जमीन आसमान का फरक होता है और उसने भी मीरस का example दिया कि खास करके मेरा और मीरस की power level में बहुत फरक है और जिसको उठा के लेके गए है 7-3 को वही शक्स के अंदर मीरस का backup हो सकता है तो क्या ये सब चीज कहीं एक तरफ इशारा करती है या सिर्फ मुझे ऐसा लग रहा है अगर तुम्हें भी ऐसा लगता है कि हाँ point strong है तो तुम भी comment box में comment करके बताओ कि हो सकता है कि 7-3 के अंदर से वह लोग मेरस के power का backup निकाले है और वीडियो को like करो यार दस लार like तुम्हारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है और अगर चैनल को subscribe भी कर दोगे तो 400 के हमारे जल्दी से हो जाएंगे और क्या तो कर दो यार और comment box में बताओ कि तुम्हें क्या लगता है कि मैंने जो तुम्हें इशारा बताया वेसका और 7-3 का क्या वैसा कुछ मुम्किन है और जाके download करो अवास secure line VPN link in the description तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक और नए topic के साथ तो नमस्ते खुदा आफिस सत्रेकाल एंड गुड़ भाई झालो नमस्ते खुदा आफिस सत्रेकाल उन्मस्ते खुदा आफिस सत्रेकाल एंड वेसका जब भाई